आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, our question is correct expression of 0.0236 bar is. Options हैं A, B, C and D. So इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें एक छोटे से कॉन्सेप्ट का पता होना चाहिए। That is, अगर हमें कोई क्वेश्चन मान लीजिए इस फॉर्म में दिया गया है zero point A B C and C पर हमारा बार दिया गया है। सो, इसे हम कैसे करेंगे? सो, इसके लिए हम फर्स्ट ऑफ ऑल अपने ए बी सी को लिखेंगे और उसके डिनोमिनेटर में जितने भी डिजिट्स पर बार है उसके लिए हम नीचे लिखेंगे नौ। अगर सी पर सिर्फ सी पर बार है तो एक ही डिजिट पर है तो नीचे लिखेंगे हम सिर्फ नौ, और जो बाकी की डिजिट्स जितनी भी बच गई तो उनके लिए लिखेंगे हम ज़ीरो। तो इसमें जैसे कि ए और बी पर बार नहीं है तो हम नीचे लिखेंगे ज़ीरो ज़ीरो। अब हम फर्दर क्या करेंगे, जितनी भी डिजिट्स पर बार नहीं है हम उन डिजिट्स को पूरे की जो हमारे ए बी सी है उनमें उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सो ए बी सी में हम से हम घटाएंगे हमारा ए और बी क्योंकि उन पर बार नहीं है। सिमिलरली अब जो हमें क्वेश्चन दिया गया हम उसको देखते हैं, that is zero point zero two three six और थ्री सिक्स पर हमारा बार दिया गया है तो इसे कैसे लिखेंगे हम, हम लिखेंगे टू थ्री सिक्स। अब माइनस करेंगे इसमें से हम टू को क्योंकि उस पर बार नहीं है, और इसके डिनोमिनेटर में लिखेंगे हम दो नाइन क्योंकि दो डिजिट्स पर बार है, और लिखेंगे दो ज़ीरो क्योंकि दो पर हमारा बार नहीं है। तो यहाँ से हमें मिलेगा two three four divided by nine nine zero zero. अब हम इसे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से मिलेगा हमें टू वन ज़ा टू एंड सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर, और यहाँ से मिलेगा टू फोर ज़ा एट, टू नाइन ज़ा एटीन एंड टू फाइव ज़ा टेन एंड ज़ीरो। सो जो हमें अब लास्ट में मिला है वो है one one seven divided by four nine five zero. अब हम फर्दर इसे नौ से डिवाइड करें वन वन सेवन को, तो यहाँ से मिलेगा हमें थर्टीन और यहाँ मिलेगा हमें नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एंड नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एंड ज़ीरो। सो जो फाइनल आंसर निकल कर आया हमारा वो है thirteen divided by five five zero, जो कि हमारा ऑप्शन ए है। So option A is our correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।